हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Deep_Classes में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है कामायनी की कथा में इतिहास और कल्पना। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सकें। चलिए अब हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे कामायनी में ऐतिहासिक तथ्य के बारे में। कामायनी की कथा महाप्रलय के चित्रण से प्रारंभ होती है। जल प्लावन की इस घटना का उल्लेख प्रायः सभी देशों के वाड्मय में किसी न किसी रूप में अवश्य मिलता है। प्रसाद जी के मतानुसार जल प्लावन भारतीय इतिहास में एक ऐसी प्राचीन घटना है जिसमें मनु को देवों से विलक्षण मानवों की एक भिन्न संस्कृति प्रतिष्ठित करने का अवसर दिया। वह इतिहास ही है। मानव वह प्रातः इत्यादि से इस घटना का उल्लेख शतपथ ब्राह्मण के आठवें अध्याय में मिलता है। देवगण के उच्च श्रृंखलन स्वभाव निर्बाध आत्मतुष्टि में अंतिम अध्याय लगा और मानवीय भाव अर्थात श्रद्धा और मनन का समन्वय होकर प्राणी को एक नए युग की सूचना मिली। ब्रह्मा तथा विष्णु पुराण में नैमित्तिक, प्राकृतिक और आत्यधिक तीन प्रकार के प्रलयों का उल्लेख मिलता है। इन तीनों के अतिरिक्त अग्नि पुराण तथा श्रीमद् भागवत पुराण में एक चौथे नित्य प्रलय का भी उल्लेख है, जिससे नित्य प्रति प्राणियों का नाश होता रहता है। कामायनी के प्रारंभ में जिस प्रलय का वर्णन है उसे अग्नि पुराण तथा श्रीमद् भागवत पुराण में ब्रह्म नामक नैमित्तिक प्रलय कहा जाता है। इस जल प्लावन के विषय में ऋग्वेद के नासदीय सूक्त में केवल इतना ही मिलता है कि सृष्टि के विकास से पूर्व चारों दिशाओं में अंधकार ही अंधकार था और सर्वत्र जल व्याप्त था।
जल प्लावन की विस्तृत कथा शतपथ ब्राह्मण के प्रथम कांड के आठवें अध्याय में मिलती है। वहाँ यह कथा इस प्रकार है कि एक बार हाथ धोने के लिए जल लेते समय मनु के हाथ में एक छोटी सी मछली आ गई, जिसकी उन्होंने रक्षा की। उनके सद्व्यवहार को देखकर मत्स्य ने कहा कि प्रलय के समय मैं आपकी रक्षा करूँगा। कालांतर में जब प्रलय हुआ तो मनु मत्स्य के सींग में अपनी नौका बांधकर उत्तर गिरी के शिखर पर जा पहुँचे। वहाँ ओख के जल का अवतरण होने पर वह जिस स्थान पर उतरे उस स्थान को मनोरव समर्पण कहा गया। जैमिनीय ब्राह्मण ने भी यह कथा क्षीण रूप से मिलती है, परंतु वहाँ इस बात का वर्णन नहीं है कि जल प्लावन के समय मनु की रक्षा मत्स्य द्वारा नहीं होती, वरन सांगदेव की ऋचाएँ स्वयं स्वर्णिम नौका बनकर मनु की रक्षा करती है। प्रलय की यह कथा वेदों और ब्रह्मांड ग्रंथों के अतिरिक्त किंचित परिवर्तन के साथ महाभारत और प्रायः सभी पुराणों में मिलती है। महाभारत में मनु का विवस्वान का पुत्र तथा एक प्रतापी महर्षि बतलाया गया है। मत्स्य को प्रजापति ब्रह्मा कहा गया है। महाभारत में वर्णित कथा का शतपथ ब्राह्मण की कथा से एक अंतर यह भी है कि महाभारत के अनुसार जल प्लावन के उपरांत मनु ही नहीं बल्कि समस्त पदार्थों के बीज और सप्तऋषि भी उस नौका में बचे रहते हैं। मत्स्य पुराण में यह कथा और भी परिवर्तित रूप से विस्तार के साथ मिलती है। वहाँ मनु को दक्षिण देश का राजा कहा गया है, जो मलय पर्वत पर तपस्या करने के लिए जाता है और वहीं एक दिन तर्पण करते समय उसकी मत्स्य से भेंट होती है। इस पुराण में मनु के साथ तीन वेद, समस्त विद्याओं के साथ सभी पुराणों, चंद्रमा, सूर्य, नर्मदा नदी, महर्षि मार्कंडेय तथा शंकर के भी अवशिष्ट रहने का उल्लेख है। भविष्य पुराण में वर्णित मनु मत्स्य की कथा बाइबिल की कथा से बहुत कुछ साम्य रखती है। भविष्य पुराण में मनु का नाम न्यूह दिया गया है और उन्हें आदम की संतानें कहा गया है। इस पुराण में नाव का भी वर्णन है, जो पचास हाथ चौड़ी तथा तीन सौ हाथ लंबी थी।
जैन ग्रंथ काल सप्तिका में भी भविष्य पुराण की भांति अग्रतर अर का वर्णन दिया गया है। इस ग्रंथ में मनु का नाम विमल वाहन दिया गया है। जिन सेनाचार्य कृत महापुराण में विमल वाहन मनु को सातवां मनु कहा गया है। भारतेतर ग्रंथों में भी जल प्लावन संबंधी कथाएं मिलती है। यूनानी साहित्य में एक कथा मिलती है, जिसने जल वृद्धि के समय अपनी तथा अपनी पत्नी पीरिया की एक नाव में बैठकर रक्षा की। जलप्लावन की समाप्ति पर उसकी नाव ओथरस पर्वत पर जाकर रुकी और इसी पर्वत प्रदेश में ड्यूकलियन तथा उसकी पत्नी पीरिया ने नवीन सृष्टि का विकास किया। कामायनी की दूसरी प्रसिद्ध घटना है मनु और श्रद्धा का मिलन एवं परिणय। प्रसाद जी मनु को ऐतिहासिक पात्र मानते हैं। उनके अनुसार मनु भारतीय इतिहास के आदि पुरुष हैं। राम, कृष्ण और बुद्ध इन्हीं के वंशज हैं। पुराणों में चौदह मनवंतरों की कल्पना की गई है और इस सातवें मनवंतर के प्रवर्तक वैवस्वत मनु माने गए हैं। वैवस्वत मनु के जन्म की कथा ऋग्वेद में मिलती है, जहां उन्हें सूर्य का पुत्र कहा गया है। मनु के साथ श्रद्धा का उल्लेख ऋग्वेद में ऋषियों की तरह मिलता है और वहाँ उसे कामगोत्र की कन्या कहा गया है। श्रद्धा वाले सूक्त में सायण ने श्रद्धा का परिचय दिया है। यजुर्वेद और शतपथ ब्राह्मण में भी उसका सूर्य की पुत्री के रूप में उल्लेख मिलता है। पुराणों में भी सर्वत्र उसे दक्ष प्रजापति की कन्या तथा काम की माता कहा गया है। श्रद्धा के परिणय के विषय में भी भारतीय ग्रंथों में विविध मत मिलते हैं। ऐतरेय ब्राह्मण में श्रद्धा को सत्य की पत्नी कहा गया है। तैत्तिरीय तथा शतपथ ब्राह्मण में मनु के लिए श्रद्धा देव शब्द आया है, जिससे श्रद्धा मनु की पत्नी सिद्ध होती है। पुराणों में कहीं-कहीं श्रद्धा को धर्म की पत्नी भी कहा गया है, किंतु श्रीमद् भागवत पुराण में श्रद्धा का मनु की पत्नी के रूप में स्पष्ट उल्लेख है।
श्रद्धा के साथ मिलन होने के बाद मनु उसी निर्जन प्रदेश में सृष्टि का आरंभ करते हैं, किंतु इसी समय असुर पुरोहित आकुली और किलात आकर उन्हें मैत्रावरुण यज्ञ करने की प्रेरणा देते हैं। उनसे प्रेरित होकर वैवस्वत मनु यज्ञ के हेतु श्रद्धा द्वारा पालित पशु की बलि देते हैं और सोमरस पान करते हैं। ये आकुली और किलात भी ऐतिहासिक व्यक्ति है। इनका उल्लेख ऋग्वेद के दश मंडल में असुर पुरोहित के रूप में मिलता है। शतपथ ब्राह्मण में भी इन्हें असुर पुरोहित कहा गया है, जिनकी प्रेरणा से मनु मैत्रावरुण यज्ञ करते हैं। यज्ञ स्तूप से बांधकर पशुओं के वध का वर्णन यजुर्वेद में मिलता है। वहाँ यज्ञ के साथ सुरा तथा सोन पान का भी उल्लेख किया गया है। कामायनी की तीसरी प्रमुख घटना है मनु इड़ा का मिलन एवं सारस्वत प्रदेश का विकास। इड़ा का उल्लेख ऋग्वेद में कई स्थानों पर हुआ है। यह प्रजापति मनु की पथ प्रदर्शिका तथा मनुष्यों का शासन करने वाली कही गई है। इड़ा संबंधी कई मंत्र ऋग्वेद में मिलते हैं, जहाँ सरस्वती एवं मही के साथ उसे भी देवी कहकर संबोधित किया गया है। इड़ा के जन्म का वर्णन वेदों में नहीं मिलता। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार उसकी उत्पत्ति मनु के द्वारा किए गए यज्ञ से हुई है, इसलिए मनुपुत्री होने के कारण उसे मानवी तथा मैत्रावरुण यज्ञ से उत्पन्न होने के कारण मैत्रावरुणी भी कहा गया है। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार इसी इड़ा के सहयोग से मनु ने सृष्टि का विकास किया। वेदों में मनु इड़ा के अनैतिक संबंध का वर्णन नहीं है। ऐतरेय ब्राह्मण में इतना उल्लेख अवश्य है कि एक बार प्रजापति ने अपनी दुहिता के साथ अनैतिक आचरण किया, जिससे देवताओं ने क्रोधित होकर उन्हें दंड दिया। मत्स्य पुराण में भी इसी प्रकार की कथा मिलती है। शिव महिगन स्तोत्र में शिव द्वारा काममोहित प्रजापति पर बाण चलाने का वर्णन है। जिस सारस्वत प्रदेश का विकास मनु ने किया, उसका स्पष्ट उल्लेख पुराणों में नहीं है। प्रसाद जी ने प्राचीन सरस्वती नदी का स्थान पश्चिमी अफगानिस्तान के पास माना है। उनके अनुसार कंधार का समीपवर्ती स्थान ही प्राचीन सारस्वत प्रदेश है।
स्कंद पुराण में सरस्वती नदी के समीप स्थित द्वारावती नगरी का उल्लेख है। ब्रह्म पुराण में मेरु पर्वत के चारों ओर 9000 योजन तथा विस्तृत इलावृत या इड़ावृत नाम के प्रदेश का वर्णन मिलता है। मार्कंडेय पुराण में जम्बू द्वीप के तीन दक्षिण खंडों के मध्य में स्थित इड़ावृत वर्ष का उल्लेख किया गया है। इड़ावृत वर्ष एक ऐसा ही वर्णन मत्स्य, वायु तथा अग्नि पुराण में भी मिलता है। कामायनी के अंतिम भाग में शिव के तांडव नृत्य तथा श्रद्धा एवं मनु की कैलाश यात्रा का वर्णन है, जहां पहुंचकर श्रद्धा भाव, कर्म और ज्ञान इन तीनों लोकों का समन्वय करती है। इससे उन्हें सामरस्य की अवस्था में पूर्णानंद की अनुभूति होती है। कामायनी के इस अंतिम भाग का प्रणयन दार्शनिक सिद्धांतों के आधार पर हुआ है। वैदिक ग्रंथों में शिव के तांडव का उल्लेख नहीं है। ब्रह्म पुराण तथा लिंग पुराण में शिव द्वारा तांडव नृत्य किए जाने का वर्णन मिलता है। शिव तांडव स्तोत्र में शिव के इस नृत्य का विस्तार पूर्वक चित्रण किया गया है। कामायनी के रहस्य सर्ग में प्रसाद जी ने इच्छा, क्रिया और ज्ञान रूपी जिस त्रिपुर का वर्णन किया है वह भी पुराणाश्रित है। शतपथ ब्राह्मण में त्रिपुर संबंधी एक कथा मिलती है। इस कथा के अनुसार असुरों ने देवताओं के साथ पारस्परिक प्रतिस्पर्धा में विजय होने के लिए भूलोक, अंतरिक्ष एवं गोलोक में तीन पुरों का निर्माण किया और देवों ने उपसद नामक अग्नि की उपासना की, जिससे प्रसन्न होकर उस अग्नि ने असुरों के तीनों पुत्रों का नाश किया। महाभारत, शिव पुराण, लिंग पुराण तथा श्रीमद् भागवत पुराण में भी असुरों द्वारा लोहे, चांदी और स्वर्ण के तीन पुर निर्मित किए जाने का उल्लेख मिलता है। इन पुराणों में वर्णित कथाओं के अनुसार शिव ने देवताओं की रक्षा के लिए असुरों के इन तीनों पुरों का नाश किया। शैवागमों में त्रिपुर की दार्शनिक व्याख्या भी मिलती है। तंत्रालोक में इच्छा, ज्ञान और क्रिया को त्रिपुर माना गया है।
इसकी अधिष्ठात्री त्रिपुरा देवी कही गई है, जो ब्रह्मा, विष्णु और शिव रूप है। इन तीनों पुरों का पार्थक्य उपाधि रूप संसार को प्रकट करता है तथा इनका सामंजस्य समाधि में परिणत हो जाता है। इसी को निरंजना अवस्था कहा गया है, जिसमें योगी शिवत्व को प्राप्त करता है। त्रिपुरा रहस्य में श्रद्धा को ही त्रिपुरा देवी माना गया है, जिसके द्वारा त्रिपुरों में सामंजस्य स्थापित होता है। मत्स्य वायु तथा मार्कंडेय आदि पुराणों में कैलाश एवं मानसरोवर का भी वर्णन मिलता है। वहाँ इनकी स्थिति हिमालय के मध्य पृष्ठ भाग में बताई गई है। शैवागमों में इसे आनंद स्थल कहा गया है। इसी स्थान पर पहुंचकर मनु अखंड आनंद की प्राप्ति करते हैं। आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं कामायनी में कल्पना। इतिहास को व्यापक अर्थ में ग्रहण किया जाए तो कामायनी की अधिकांश प्रमुख घटनाएं इतिहास सम्मत सिद्ध होती है। इतिहास और काव्य में सबसे बड़ा अंतर यह है कि इतिहास अतीत की घटनाओं का यथातथ्य वर्णन है, जबकि काव्य में वाग्वैदग्ध्य तथा उक्ति वैचित्र्य के कौशल द्वारा ही उन्हीं घटनाओं का पुनर्सृजन होता है। ऐसा करते समय काव्य प्रणेता ऐतिहासिक वातावरण तथा मानव प्रकृति का सदैव ध्यान रखता है, किंतु इसके साथ ही उसको यह अधिकार भी होता है कि वह उत्पाद लावण्य के लिए विद्यमान में संशोधन तथा अविद्यमान की कल्पना कर सके। प्रसाद जी ने भी कामायनी के कथा निर्वाह, रस की सृष्टि, पात्रों के गौरव एवं स्वाभाविकता की रक्षा तथा फलागम की दृष्टि से यत्र तत्र अनेक संशोधन और परिवर्तन किए हैं। जल प्लावन का वर्णन प्रायः प्रत्येक देश के वाङ्मय में किसी न किसी रूप में अवश्य मिलता है। यूनान के साहित्य तथा बाइबिल आदि में इस जल प्लावन के कारण जनता में फैले हुए अनाचार तथा दुष्कर्मों को माना गया है। प्रसाद जी ने भी कामायनी में जल प्लावन के इसी कारण को ग्रहण किया है। उनके मत के अनुसार मानव सभ्यता की स्थापना से पूर्व देव सृष्टि थी और जब देवताओं का अनाचार अपनी सीमा का अतिक्रमण कर गया तो महाप्रलय हुआ।
शतपथ ब्राह्मण, मत्स्य तथा भागवत पुराण आदि भारतीय ग्रंथों में मनु द्वारा मत्स्य के सींग में नौका बांधकर उसी की सहायता से हिमालय पर्वत पर पहुंचने का उल्लेख मिलता है। प्रसाद जी ने स्वाभाविकता तथा वैज्ञानिकता की दृष्टि से मत्स्य के सींग पर नाव बांधने का उल्लेख नहीं किया। उनके अनुसार मनु की नाव एक महामत्स्य के चपेटे के कारण जीर्ण शीर्ण हो गई और उत्तर में एक पर्वत श्रृंग से जा टकराई। भारतीय ग्रंथों के अनुसार मनु जन प्लावन के उपरांत सृष्टि की कामना में यज्ञ करते हैं। प्रलय से बचे हुए आहत व्यक्ति का जल प्लावन के उपरांत एकदम पुत्रेष्टि यज्ञ करना अस्वाभाविक प्रतीत होता है। इसलिए कामायनी में मनु संस्कारवश निष्काम पाक यज्ञ करते हुए दिखाई गए हैं। शतपथ ब्राह्मण के अनुसार यज्ञ से बचे हुए अन्न को मनु एक स्थान पर रख आए हैं, जिसे देखकर इड़ा उनके पास आती है, किंतु प्रसाद जी ने मनु की भेंट पहले श्रद्धा से कराई है। वह सत द्वारा प्रतिष्ठित अन्न को देखकर उसके पास आती है। इड़ा से मनु का मिलन तब होता है जब वह ईर्ष्यावश श्रद्धा को छोड़ देते हैं और इधर उधर भटकते हुए सारस्वत प्रदेश में पहुंचते हैं। शतपथ ब्राह्मण आदि भारतीय ग्रंथों में मनु इड़ा का संबंध पिता पुत्री का माना गया है, किंतु नायक के गौरव की रक्षा के लिए प्रसाद जी ने उनके इस संबंध को स्वीकार नहीं किया। कामायनी में केवल इतना ही संकेत मिलता है कि प्रजा होने के नाते इड़ा मनु की पुत्री के समान थी और वह मनु एवं श्रद्धा के प्रति अपने मन में पूज्य भाव रखती थी। दर्शन सर्ग में एक स्थान पर इड़ा श्रद्धा को अम्बे शब्द से संबोधित करती है। यह संबोधन किसी पारिवारिक संबंध का नहीं, केवल पूज्य भाव का व्यंजक है। भारतीय पुराणों के अनुसार प्रजापति ने अपनी दुहिता के साथ अनैतिक व्यवहार किया, जिसके कारण उन्हें देवताओं का कोप सहना पड़ा। किंतु प्रजापति की कथा के इस प्रसंग में मनु का नाम किसी भी प्रसिद्ध ग्रंथ में नहीं मिलता। प्रसाद जी ने कामायनी में इस घटना को प्रतीकात्मक रूप में ग्रहण किया है।
मनु द्वारा इड़ा पर अपना अधिकार करने की चेष्टा पर देवताओं के कोप के साथ साथ जन क्रांति भी दिखाई गई है, जिसका नेतृत्व असुर पुरोहित आकुली और किलात करते हैं। कामायनी में कथा निर्वाह की दृष्टि से तथा अनावश्यक विस्तार के भय से मनु श्रद्धा के एक ही पुत्र मानव का उल्लेख किया गया है। मनु का श्रद्धा के पुत्र प्रेम से ईर्ष्यालु होकर भाग जाना भी कवि कल्पित ही है। कामायनी में प्रसाद जी ने भौतिकता की अपेक्षा मनोवैज्ञानिक विश्लेषण को अधिक महत्व दिया है, इसलिए उन्होंने विद्यमान में संशोधन के साथ साथ कई काल्पनिक प्रसंगों की भी उद्भावना की है। श्रद्धा के प्रणय सूत्र में बंधने से पूर्व काम संदेश की कल्पना की गई है। इस कल्पना का उद्देश्य प्रकृति के मूल में व्याप्त काम के विरुद्ध स्वरूप तथा सृष्टि कार्य में उसके महत्व की स्थापना करना है। कवि ने अपनी उर्वर कल्पना द्वारा श्रद्धा के हृदय में उदित स्त्रियोचित स्वाभाविक लज्जा का भी सजीव चित्रण किया है। इसके अतिरिक्त श्रद्धा का मातृगृह निर्माण, उनकी दिनचर्या, तकली कातना, ऊन की पट्टी बुनना, पशुपालन, मनु द्वारा यज्ञ में पशु को बलि दिए जाने पर श्रद्धा का मान करना आदि प्रसंग भी कवि की कल्पना ही है। कामायनी के उत्तर भाग की अधिकांश घटनाएँ कवि कल्पित है। आधुनिक राजनीति का स्वरूप स्पष्ट करने तथा गांधीवाद के प्रभाव के कारण यंत्रवाद एवं भौतिकता की एकांकी उन्नति को निष्फल दिखाने के लिए कामायनी में मनु के शासन के विरुद्ध जन क्रांति दिखाई गई है। श्रद्धा का स्वप्न देखकर युद्ध क्षेत्र में जाना, वहाँ पहुंचकर उसका इड़ा से वार्तालाप, मनु का ग्लानिवश फिर भाग जाना और श्रद्धा द्वारा उसकी पुनः खोज करना भी कवि कल्पित है। कथा निर्वाह की दृष्टि से इन काल्पनिक प्रसंगों की उद्भावना की गई है और इसके द्वारा श्रद्धा के उदात्त चरित्र का भी उद्घाटन हुआ है। इड़ा और श्रद्धा के मिलन द्वारा बुद्धि और हृदय के सामंजस्य को प्रकट किया गया है।
कथा के अंतिम भाग में श्रद्धा और मनु की कैलाश यात्रा का वर्णन है, जहां पहुंचकर मनु सामंजस्य की अवस्था में अखंड आनंद की अनुभूति करते हैं। कालांतर में इडा, कुमार तथा सारस्वत प्रदेशवासियों द्वारा भी कैलाश जाने का उल्लेख किया गया है। यह सभी घटनाएं भी काल्पनिक हैं। रूपक निर्वाह की दृष्टि से इसकी उद्भावना की गई है, जिसके द्वारा प्रसाद जी ने आनंदवाद की प्रतिष्ठा की है। इतिहास में कल्पना का मिश्रण करते समय कवि ऐतिहासिक वातावरण के विषय में भी सर्वत्र सचेष्ट रहे हैं। मनु फूस की झोपड़ी बनाकर रहते हैं। पशुपालन, थोड़ी बहुत कृषि और आखेट से अपना निर्वाह करते हैं। श्रद्धा उनकी पट्टियां बुनती है, जिससे वह अपना तन ढांपते हैं। समाजशास्त्र के अनुसार विश्व के प्रारंभिक काल में मातृसत्ता थी तथा बाद में पितृसत्ता स्थापित हुई। कामायनी में श्रद्धा तथा इडा दोनों ही मातृयुग की प्रतीक हैं। सारस्वत प्रदेश में इडा मनु का पथ प्रदर्शन करती है और उसके उपदेशानुसार वह सारस्वत प्रदेश का विकास भी करते हैं। ऐतिहासिक वातावरण के साथ साथ कवि ने पात्रों के ऐतिहासिक व्यक्तित्व की भी रक्षा की है। पुराणों में मनु के दो व्यक्तित्व मिलते हैं, एक स्मृतिकार मनु का व्यक्तित्व और दूसरा मानव सृष्टि के निर्माता के रूप में मनु का व्यक्तित्व। प्रसाद जी ने कामायनी में उनके दोनों ही प्रकार के व्यक्तित्व को दिखाया है। देव सृष्टि के विध्वंस के पश्चात श्रद्धा के संयोग से वह मानव सृष्टि का विकास करते हैं। उनका यह रूप मानव सृष्टि के निर्माता तथा मन्वंतर के प्रवर्तक का रूप है। सारस्वत प्रदेश में कवि ने मनु को नियामक बनाकर उनके स्मृतिकार के रूप को व्यक्त किया है। ऋग्वेद, शतपथ तथा पुराणों में श्रद्धा का चित्रण एक भव्य एवं विश्वासमयी नारी के रूप में हुआ है। त्रिपुर रहस्य में उनकी भावमूलक व्याख्या भी मिलती है। प्रसाद जी ने उनके ऐतिहासिक व्यक्तित्व का चित्रण करते हुए उनमें दया, माया, ममता, त्याग, करुणा आदि सभी कोमल एवं उदात्त भावों का समावेश किया है। ईड़ा आदि अन्य पात्रों का चरित्र चित्रण भी इतिहास सम्मत है।
कामायनी में ऐतिहासिक पृष्ठभूमि के आधार पर दर्शन तथा मनोविज्ञान के सत्य का उद्घाटन किया गया है, इसलिए उसमें इतिहास के भौतिक रूप की अपेक्षा उसके मनोवैज्ञानिक रूप को अधिक महत्व दिया गया है। परिणाम स्वरूप ऐतिहासिकता के साथ साथ रूपक तत्व का भी समावेश हुआ है। मनु, श्रद्धा और इड़ा अपने ऐतिहासिक अस्तित्व की रक्षा करते हुए सांकेतिक अर्थ की भी अभिव्यक्ति करते हैं। प्रसाद जी के अनुसार मनु अर्थात मन के दोनों पक्ष, हृदय और मस्तिष्क का संबंध क्रमशः श्रद्धा और इड़ा से भी सरलता से लग जाता है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि प्रसाद जी ने अपनी उर्वर कल्पना द्वारा श्रद्धा, मनु तथा इड़ा की यत्र तत्र असंबद्ध रूप में बिखरी हुई कथाओं का संकलन करके एक निश्चित सुसंबद्ध कथानक की योजना की है। मनु, श्रद्धा और इड़ा की पौराणिक कथा के साथ साथ उन्होंने मानव मन के क्रमिक विकास की जिस सूक्ष्म मनोवैज्ञानिक कथा को समानांतर रूप से ग्रहण किया है, वह रूपकात्मक कथा देशकाल की संकुचित सीमाओं से मुक्त मानव सृष्टि के विकास की शाश्वत कथा है। इतिहास को यदि व्यापक अर्थ में ग्रहण किया जाए तो कामायनी के सभी पात्र, जल प्लावन आदि सभी घटनाएं एवं स्थान ऐतिहासिक सिद्ध होते हैं। इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना कामायनी की कथा में इतिहास और कल्पना के बारे में। अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.